Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करी ऐसी नाश्ते की रेसिपी फ्रेंड्स, जिसको बनाना बहुत ही आसान है। इसको हर कोई खाना पसंद करेंगे फ्रेंड्स। इस नाश्ते को बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से बना के तैयार करेंगे। तो चलो देर ना करते हुए इस नाश्ते को बनाते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए आप देख सकते हैं मैंने उबले हुए आलू को इस तरह से बारीक वाले ग्रेटर आते हैं ना, उससे मैंने ग्रेट कर लिए हैं। आप चाहो तो इसको मैश भी कर सकते हैं फ्रेंड्स। इस तरह से ग्रेट करने से क्या होगा, हमारे जब नाश्ता बनाएंगे ना तो बहुत ही अच्छा बन के तैयार होगा। इसमें बिल्कुल भी बड़े टुकड़े नहीं रहना चाहिए फ्रेंड्स। तो इस तरह से मैंने सभी आलू को इस तरह से ग्रेट करके तैयार कर लिया है। फिर इस नाश्ते को और टेस्टी बनाने के लिए इसमें एक गाजर को मैंने ग्रेट करके डाल दिए हैं। बारीक कटी हुई इसमें प्याज डाल देना है। अगर प्याज अगर आपको प्याज खाना पसंद नहीं तो प्याज को स्किप कर सकते हैं। तो इस तरह से बारीक कटी हुई प्याज डालने के बाद ना एक से दो हरी मिर्च को इस तरह से कट करके डाल देना है तीखे के लिए। तो इस तरह से मैंने खूब सारी इसमें धनिया पत्ती डाल दी है। अगर धनिया पत्ती ना मिले ना तो इसमें आप पालक के पत्ते को भी इस तरह से बारीक कट करके डाल सकते हैं, फिर उससे भी बहुत ही अच्छा लगेगा हमारा नाश्ता। इस तरह से मसाले डालने के बाद ना अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए। इस तरह से सिंपल वेजिटेबल से भी हम बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं। और एक चम्मच धनिया को ना इस तरह से क्रश करके डाल देना है। खड़ी धनिया डालने से ना हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है फ्रेंड्स। और आधी छोटी चम्मच से कम मैंने इसमें लाल मिर्च का पाउडर डाले हैं कलर के लिए। तो आधी छोटी चम्मच नमक, ये नमक अपनी टेस्ट के अनुसार डालें फ्रेंड्स। सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अच्छे से मिक्स करने के बाद इस नाश्ते को और स्वादिष्ट और हेल्दी बनाने के लिए इसमें मैंने तीन बड़े चम्मच इस तरह से गेहूं के आटे डाल दिए हैं और सेम क्वांटिटी में तीन बड़े चम्मच इसमें मैंने बेसन डाले हैं। इस तरह से गेहूं आटे और बेसन से ना हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा फ्रेंड्स। तो इस तरह से बेसन और गेहूं आटे डालने के बाद ना हाथों से इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि अच्छे से बाइंडिंग हो जाए। तो इस तरह से हल्के हाथों से इसको मिलाने के बाद ना इसमें मैंने दो चम्मच पानी डाले हैं। ये थोड़ा सी चिपचिपे डो हमको इसको बना के तैयार कर लेना है। ठीक नहीं करना है क्योंकि हमको इसको हल्का सा फ्राई करना है कम तेल में। तो इस तरह से हम बहुत ही अच्छे से इस नाश्ते को बहुत ही झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। तो मैंने इसमें दो छोटे चम्मच ही पानी डाले हैं। इस तरह से हमको चिपचिपे डो बना के तैयार कर लेना है। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने पैन में एक बड़े चम्मच तेल गरम किए हैं। ज़्यादा तेल नहीं करना है फ्रेंड्स, एक चम्मच करना है इस तरह से। और इस तरह से जो बैटर हम लोग बना के रखे थे ना, एक चम्मच उठाइए और इस तरह से मैंने इसको शेप चाहो तो इसको राउंड शेप में भी बना के तैयार कर सकते हैं फ्रेंड्स। इस तरह से चम्मच से ना इसको मैंने हल्का सा फिनिशिंग दे दिया है। अगर चम्मच से ना बने तो हाथों में इस तरह से करके भी बना सकते हैं। तो एक मैं करके दिखाती हूँ। तो इस तरह से हाथों में छोटा सा लोई लेना है और जो हम लोग तैयार किए थे और इस तरह से इसको शेप दे देना है। बहुत ही आसानी से हाथों से भी अच्छे से बन जाता है। आप चाहो तो इस तरह से हाथ से भी बना के तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने बारी बारी करके ना इस नाश्ते को बना के तैयार कर लूँगी। बहुत ही झटपट बनने वाली बहुत ही क्रिस्पी नाश्ता को आप इस तरह से बहुत ही ईजिली बना के तैयार कर सकते हैं, जो छोटों से लेके बड़ों को खूब पसंद आएगी। और इस नाश्ते को हम लो फ्लेम गैस में पका के तैयार करेंगे। Low flame to medium gas में ये हमारा नाश्ता बहुत ही जल्दी जल जाएगा फ्रेंड्स, हमारे नाश्ता कच्चा लगेगा। तो लो फ्लेम गैस में इस नाश्ते को धीमे धीमे पकने से ना बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होगी।
इस तरह से कम तेल में हम बहुत ही क्रिस्पी और यूनिक नाश्ता बहुत ही झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। तीन से चार मिनट के बाद ना इस तरह से नीचे से हल्का सा कलर चेंज होने के बाद ना बारी बारी करके ना इस नाश्ते को हम लोग पलटा लेंगे। आप देख भी सकते हैं हमारे नाश्ते में कितने अच्छे से कलर आया है। तो इसी तरह से हमको अलटते पलटते दोनों तरफ को ना क्रिस्प होने तक पका लेना। बहुत ही झटपट ये बन के तैयार हो जाती है फ्रेंड्स, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, लगना बहुत क्रिस्पी। तो इस तरह से आप आलू और gehun aate से इस नाश्ते को ज़रूर से बना के देखना। बच्चे की लंच बॉक्स से छोटी मोटी भूख के लिए ना इस नाश्ते को जो छोटों से लेकर बड़ों को खूब पसंद आएगी। तो इस तरह से तीन से चार मिनट के बाद ना दोनों तरफ को इस तरह से क्रिस्प होने तक पका लेना है और बारी बारी करके ना सभी नाश्ते को इस तरह से निकाल लेना है। इस तरह से कम तेल में हम बहुत ही क्रिस्पी नाश्ता बहुत ही झटपट बना के तैयार कर सकते हैं फ्रेंड्स, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। इस तरह से आलू से हम बहुत ही अलग तरीके से कम तेल में नाश्ते बना के तैयार कर सकते हैं। अभी बारिश का सीजन चल रहा है तो क्यों ना इस तरह से अलग और यूनिक तरह के नाश्ते बना के खाया जाए। तो इस नाश्ते को आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। इस तरह से मैंने सभी नाश्ते को बना के तैयार कर लिया। आप देख भी सकते हैं कितना क्रिस्पी हमारा नाश्ता बन के तैयार हुआ, अंदर से सॉफ्ट ऊपर से क्रिस्पी नाश्ता बना है फ्रेंड्स। तो इस नाश्ते को आप टोमेटो केचप या अपनी मनपसंद अनुसार चटनी या सॉस के साथ खा सकते हैं। तो ये नाश्ता की रेसिपी आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। इसी तरह नए नए रेसिपी मैं रोज़ अपलोड करती तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके डेली न्यू रेसिपी देख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी होगी तो फैमिली फ्रेंड्स को ज़रूर से शेयर कीजिएगा। तो इसी तरह स्वादिष्ट रेसिपी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.